हेलो फ्रेंड तो मैंने कढ़ाई में तेल ले लिया है और तेल में अच्छे से गोभी को फ्राई करेंगे। मैं गर्म पानी में नमक डाल के इसे अच्छे से धो के छान ली हूँ। पूरा पानी निकल जाए, इसके बाद हम डीप फ्राई करेंगे। डीप फ्राई भी नहीं है, सेलो फ्राई है मतलब ये डीप फ्राई नहीं है। पर हलवाई जो करते हैं या होटल में होता है, कहीं भी वो लोग डीप फ्राई करते बड़ी बड़ी कढ़ाई में तेल रहता है, उसमें ये लोग तल लेते हैं। कोई भी चीज़ को तलेंगे तो उसमें तो टेस्ट आएगा ही, पर हमें पूरी पकानी है। तो मैं डीप फ्राई नहीं कर, सेलो फ्राई कर रही हूँ, पर अच्छे से इसे पका लेंगे। तो इसे पकाने के बाद इसे निकाल लेंगे, यानी तल लेंगे। तलने के बाद मैं उसी में डाल दूँगी आलू। मैंने दो बड़ी बड़ी साइज़ की आलू को लेकर धो के अच्छे से छील लिया था, क्योंकि नई आलू है तो इसकी छिलकी बारीक होती है, उतना नहीं छील पाते, फिर भी मैंने छील लिया था और इसे भी डीप फ्राई कर लेंगे। ये सब्जी, दोनों सब्जियाँ डीप फ्राई करने के बाद ही बनती है। अगर आपको नहीं करना है डीप फ्राई, आप उबाल सकते हैं, पर डीप फ्राई करने के बाद मैं थोड़ी सी तेल निकाल दी, इसमें सारे खड़े मसाले मैंने डाल दिए और दो साबुत इसमें ना रेड चिली भी डाली है और दो ग्रीन चिली डाली है और थोड़ी सी हींग भी मैंने डाला है उसी तेल में। और तीन बड़ी बड़ी साइज़ की मैंने प्याज लिया है, हाँ तीन बड़ी बड़ी साइज़ की मैंने प्याज लिया। और ये जिसमें मैं बना रही हूँ ना, मैं इस बार भोपाल में गई थी जो मेला देखने, वहाँ मेरे को बाहर ही बर्तन मिला तो मैंने ले लिया ये। पर ये बहुत अच्छा है क्योंकि पूरी की पूरी लोहे की है, तो ये बहुत अच्छी बर्तन है। तो मैंने बोला चलो आपको इसमें मैं बना कर दिखाती हूँ। तो एक दो मिनट हो जाए, इसके बाद जिंजर गार्लिक का पेस्ट मैं दो चम्मच डाल दी यहाँ। और ये मैं सब्जी बना रही हूँ आलू गोभी और मटर वाली, जो कि शादियों में पार्टी में अक्सर बन बन मैंने दही दो चम्मच ले लिया, उसे अच्छे से फेंट लीजिए, पर गाढ़ी दही होनी चाहिए, पतली नहीं होनी चाहिए। ये सब्जी ना हम लोग दही चूड़ा के साथ मकर संक्रांति के दिन ज़रूर बनाती हैं सब्जी। और यहाँ मैंने एक चम्मच भर के रेड चिली पाउडर डाला, दो चम्मच मैंने धनिया, हाफ टी स्पून मैंने जीरा पाउडर डाला, हाफ टी स्पून मैंने हल्दी डाला यहाँ पे। और मैं यहाँ थोड़ा सा बेसन डालूँगी। बेसन इसलिए डालते हैं और तेल कि दही फटे ना, तो थोड़ा सा तेल थोड़ा सा बेसन में डालकर अच्छे से इसे मिक्स कर लूँगी। इसे मिक्स करके साइड में हम रख लेंगे। इसके बाद हम क्या करेंगे ना, तो देखिए जैसे ही गोल्डन कलर का थोड़ा सा होने लगे, इसके बाद हम डाल देंगे इसमें टमाटर। टमाटर को मैं बारीक से चॉप कर ली। तीन मैंने टमाटर ली थी, पर बड़ी साइज़ के नहीं, मैंने मीडियम साइज़ की तीन टमाटर ली थी। और मैं चॉपर में अच्छे से चॉप कर ली हूँ। और कभी भी सब्जी को हाई फ्लेम पे मत बनाइए, मीडियम और हाई के बीच में गैस रखें, पर हाई पे मत बनाइए। और ये सब्जी मकर संक्रांति के दिन हम लोग दही चूरा गुड़ और ये सब्जी खाते हैं, या चाहे आप पूड़ी के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, पर ये सब्जी बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी लगती है। इसके बाद जैसे दो तीन मिनट हो जाता है, उसमें हम मसाला डाल देंगे जो दही से अच्छे से मिक्स किए थे। फ्रेंड अगर आप न्यू व्यूअर हैं तो एक कोई भी रेसिपी मेरी ट्राई ज़रूर करिएगा, फिर आप खुद कमेंट करके बताएंगे कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। और please please like share subscribe ज़रूर करिएगा। और उसी बर्तन को थोड़ा सा उसमें गर्म पानी डाल के इसमें हम डाल देंगे, पर हमेशा हम गर्म पानी डाल।
गर्म पानी डालते हैं। ये मेरे पुराने व्यूवर को सबको पता है कि हम हर सब्जी में गर्म पानी ही डालते हैं। यहाँ थोड़ी सी मैंने नमक डाल, ज़्यादा नहीं, ताकि जल्दी कुक हो जाए। और जैसे ही पूरा तेल छोड़ देता है अच्छे से, तेल छोड़ने का मतलब ये नहीं है कि मसाले पके नहीं, मसाले जब से अच्छे से नहीं पकेंगे वो कच्चा लगेंगे। टोटल मसाला को इतने हमें कुक करने में कम से कम सात से आठ मिनट लग गया था। मेरे पास था मटन मसाला, आपके पास नहीं हो तो आप गरम मसाला डाल दीजिए, सबसे बेस्ट होता है। तो मैं यहाँ मटन मसाला डाल दी। जैसे सारे मसाले मेरे भून गए थे, यहाँ तला हुआ मैंने सब्जी डाल दिया है। और तला हुआ सब्जी डालने के बाद मेरा उबाला हुआ, मतलब उबाल के कुक किया हुआ मैंने मटर लिया था, क्योंकि इस समय ताज़ा मटर आ रहा, फ्रोज़न में रहे आपके पास तो वैसे ही बस धो के डाल दीजिए। मैंने अपने चैनल पर आलू गोभी मटर बहुत तरीके से सिखाए हैं, एक तो बिना टमाटर का सिखाया, आपको जिस तरीके से चाहिए वैसे बना सकते हैं। और मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ नमक डाल दूँगी, दो चार मिनट अच्छे से ढक के मैं यहाँ कुक करूँगी। यहाँ देखिए गर्म पानी में डालती हूँ। मेरे चैनल पे और मेरी रेसिपी में केवल टिप्स होती हैं, एक से एक टिप्स होती है। कोई न्यू व्यूअर आए हैं, अगर न्यू आए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, आपको एक से एक यहाँ रेसिपी मिलेगी। मकर संक्रांति के लिए मैंने कल ही दही जमाना बता दिया था, मैंने गजक भी बता दिया था, तिल का भी, मूंगफली का भी। और लाई सबको बनाने आता है, फिर उसे क्या बताना। मेरे को लगता है कि मुझे वही रेसिपी डालना चाहिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो देखिए इसे ढक के कम से कम तीन से चार मिनट कुक किए थे। इन सब्जी को ज़्यादा नहीं चलाते थे, क्योंकि ज़्यादा चलाओ ना तो टूट जाता है। तो इसके बाद देखिए मैंने ना एक टमाटर को बस बीचों बीच चार टुकड़े में कट के डाल दिया था, वो भी आखिरी में। बस दो मिनट और कुक करेंगे ताकि खड़े या टमाटर जब रहता है ना तो देखने में थोड़ा अच्छा लगता है और ये सब्जी बहुत यूनिक लगती है, बहुत टेस्टी। हम लोग तो ज़्यादातर इसके साथ ना पूड़ी बनाते हैं। और लास्ट में ना यहाँ थोड़ी सी, थोड़ी सी ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी जायफल को घिस दीजिए तो बहुत टेस्ट आती है। और ढक दीजिए, और ढकने के बाद इसे चला दीजिए। ढक ढक के मैंने कम से कम पाँच से सात मिनट इसे कुक किया है, पाँच से सात मिनट कुक किया है। उबाल के बना सकते हैं, पर वो टेस्ट आप सोचेंगे कि जो मेरे को होटल में मिलता वो नहीं मिलेगा, ढाबा में मिलता वो भी नहीं मिलेगा। और इसीलिए मैंने लोहे की कढ़ाई में बनाई। लोहे का कढ़ाई का सब्जी का टेस्ट ही अलग होता है। हर एक बर्तन की मतलब टेस्ट होती है, पर लोहे की कढ़ाई की बर्तन की टेस्ट अलग होती है। मैं एक दो दिन में आपको डालूंगी, मैंने हांडी में मंगाया है, मैं मिट्टी के हांडी में सब्जी बना के आपको दिखाऊंगी। पर हर घर में लोहे की कढ़ाई मिलती है और एक लोहे की कढ़ाई होनी भी चाहिए। ये बर्तन मुझे बहुत पसंद आया। और ये हो गई हमारी आलू गोभी मटर ढाबा स्टाइल बन के रेडी फटाफट। ऊपर से काट के भरा भरा धनिया डाल दीजिए, जितना आपको धनिया खाना है। मैंने धनिया डाल दिया एक मुट्ठा। ये हो गई हमारी सब्जी डन। तो चलिए इसे मैं ढक देती हूँ। और वैसे ही हम लोग बर्तन लेके डाइनिंग टेबल पर बैठ गए हैं देखिए कढ़ाई के साथ में। और बस सबको जिसको जितना चाहिए उतना सब्जी निकालता और पूड़ी के साथ खाता है, आप किसी भी चीज़ के साथ खाए। तो चलिए फिर मिलते हैं नई वीडियो।